अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Phosphorus पॉइजनिंग के अंदर टाइप्स हैं फास्फोरस की। एक रेड फास्फोरस होता है जो कि नॉन ल्यूमिनस, अमॉर्फस और नॉन टॉक्सिक होता है, रेडिश ब्राउन पाउडर होता है, उसकी कोई टेस्ट स्मेल नहीं होती है, अमॉर्फ उसका मतलब टॉक्सिसिटी के अंदर रोल नहीं है। येलो या वाइट फास्फोरस जो होता है ये क्रिस्टलाइन होता है, ये टॉक्सिक होता है, ट्रांसलूसेंट होता है, वैक्सी होता है और ये डार्क के अंदर ल्यूमिनस होता है। ये प्रॉपर्टी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पॉइजन पॉइजन जब जा रहा है बॉडी ऑर्गन्स के अंदर तो वो फिर यही वाली प्रॉपर्टी अपनी वहाँ पर मैनिफेस्ट कर रहा है, ठीक है। जब ये एटमॉस्फेयर के अंदर जाता है तो वहाँ पर वाइट फ्यूम्स फास्फोरस की क्रिएट होती हैं और फास्फोरिक एसिड की फ्यूम्स के अंदर जो ग्लो होता है वो पेल येलो कलर का होता है जिसे फास्फोरेसेंस कहते हैं। इसकी ओडोर जो होती है वो गार्लिक लाइक होती है और यह हाईली वोलेटाइल होता है, ठीक है। इसका यूज़ मिलिट्री पर्पजेज़ के लिए और माचिस के जो साइड पे होता है वो फास्फोरस होता है। मैकेनिज्म ऑफ एक्शन देखें तो ये प्रोटो प्रोटोप्लाज्मिक पॉइजन है, यानी ये सेल को डिस्ट्रॉय करता है, सेल की मेटाबॉलिज्म को इफेक्ट करता है। फिर एनारोबिक कंडीशन में ये होता है कि सेल की मेटाबॉलिज्म थोड़ी बहुत चलती रहती है, फैट एक्यूमुलेशन होने लग जाती है सेल के अंदर और नेक्रोबायोसिस हो जाते हैं। फेटल डोज की बात करें वन एम जी पर के जी है और फेटल पीरियड की बात करें तो बारह घंटे है। साइन एंड सिम्टम की बात करें तो फुलमिनेंट पॉइजनिंग के केस में पेरिफेरल वेस्कुलर कोलैप्स हो जाता है और death twelve to forty eight hours के अंदर हो जाती है। एक्यूट पॉइजनिंग केस में जहाँ पर इसकी जो डोज है, अभी इन्होंने कहा है फुलमिनेंट पॉइजनिंग जिसमें मैसिव इंटेक हो गई है ओवर वन ग्राम, ठीक है, और लेकिन जो एक्यूट पॉइजनिंग है उसमें पॉइंट वन से वन ग्राम तक की इंटेक है। तो क्लिनिकल मैनिफेस्टेशंस दो फेजेस के अंदर अपेयर होती हैं। पहला जो फेज़ होता है उसके अंदर क्या होता है कि जो सारी साइन एंड Symptoms अपेयर हो रही हैं वो दो से छः घंटे के अंदर हो जाती हैं और ये इसलिए हो रही होती हैं क्योंकि इरिटेटिव एक्शन हुआ है फास्फोरस का जीआईटी पे, तो उसकी वजह से बहुत ज़्यादा प्यास लगेगी, गार्लिक की तरह का टेस्ट होगा। इसके अलावा माउथ, थ्रॉट और सबस्टर्नल एपिगैस्ट्रिक रीजन जहाँ से वो गुजरा है वहाँ पर बर्निंग सेंसेशन होगी, नोजिया, वॉमिटिंग, डायरिया तो होना ही है। जो वॉमिटस और स्टूल होगा उसके अंदर गार्लिक या सल्फर लाइक ऑडोर होगी, पहले ऑडोर की बात आ जाती है और दूसरी है कि वो ल्यूमिनस होगा डार्क के अंदर, और तीसरी है कि उससे फ्यूम्स निकल रही होंगी, तो इसे कहते हैं स्मोकी स्टूल सिंड्रोम की। ओडोर डार्क में वो ल्यूमिनस है, ओडोर ल्यूमिनस, और इसके अलावा फ्यूम्स की बात होगी, ठीक है। और जब इनका कॉन्टेक्ट हो स्किन के साथ तो उसमें लो हीलिंग बर्न्स जनरेट हो जाते हैं। फर्दर प्राइमरी स्टेज जो है वो एक से दो दिन तक लास्ट करती है। ये इस तरह बहुत ज़्यादा सीवियर भी हो सकती है कि पेशेंट इसी स्टेज के अंदर एक्सपायर कर जाए due to the cardiac failure, और रिलैप्स आगे दोबारा से भी पेशेंट आ सकता है। मतलब उन्होंने ये बात हो रही है यहाँ पर कि रिमिशंस या relapse of the vomiting and diarrhoea हो सकता है। उसके बाद सेकेंडरी Symptoms में है तो वो टू से सिक्स डेज़ में अपेयर होते हैं और अब अब फर्दर ये इसलिए अपेयर हो रहे हैं, वहाँ सिर्फ जीआई की इरिटेशन हो रही थी, इसलिए अपेयर हो रहे हैं क्योंकि एब्जॉर्प्शन हो चुकी है और उसका एक्शन अब डिस्टेंट एरियाज़ के अंदर हो रहा है, जैसे कि लिवर के अंदर या किडनीज़ के अंदर। इसमें पहले चीज़ ये आ जाती है कि जॉन्डिस और एब्डोमिनल डिस्टेंशन हुई होती है क्योंकि लिवर की नेक्रोसिस हो रही है, तो इसकी जॉन्डिस की जो फीचर होती है वो ऑलिव ग्रीन ह्यू देखने को मिलती है। अर्ली स्टेजेस के अंदर जब लिवर एनलार्जमेंट होता है तो हमने देखा कि नेक्रोबायोसिस होती है, लेकिन लेटर स्टेजेस के अंदर जब लिवर की नेक्रोसिस हो रही होती है तो वो श्रिंक करता है, जिसे एक्यूट येलो एट्रोफी कहते हैं। परपरा और एपिस्टेक्सिस मौजूद एपिस्टेक्सिस मौजूद होगा क्योंकि हाइपोप्रोथ्रोम्बिनीमिया हुआ होगा। Why because liver is being damage ठीक है। स्किन पर परपेरिक स्पॉट्स होते हैं, हिमाटोमा मौजूद होता है, फीसेस पेल हो जाएंगे, यूरिन कॉन्सेंट्रेटेड होगा और उसके अंदर ब्लड भी होगा। पेशेंट के अंदर ओलिगोयूरिया, एल्बुमिनूरिया और एन यूरिया डेवलप हो जाता है, यानी एक्यूट रीनल शट डाउन जो ए के आई होता है उसकी तरफ पेशेंट जा रहा होता है, एक्यूट किडनी इंजरी के की तरफ। अगर तो प्रेग्नेंट वुमेन थी तो उधर अबॉर्शन हो जाएगी और बहुत ज़्यादा ब्लड ब्लीडिंग होगी। सीएनएस मैनिफेस्टेशन में फ्रंटल पेन है, इंसोमनिया है, रिंगिंग ईयर्स हैं और ब्ला ब्ला ब्ला। इसके अलावा इरेक्टाइल डिसफंक्शन मौजूद होता है और डेथ हो सकती है due to hepatic and renal insufficiency. तो पहले में क्या था, जीआई के Symptoms थे, दूसरे में है हेपेटिक और रीनल इंसफिशिएंसी के Symptoms. इसके अंदर जो ट्रीटमेंट देते हैं उसमें डिमल्सेंट्स नहीं देते क्योंकि वो इसकी एब्जॉर्प्शन को फर्दर इंक्रीज़ कर देते हैं। गैस्ट्रिक लवाज जब करना होता है तो के M N O four use कर रहे हैं या फिर C U S O four use कर रहे हैं। ये एंटीडोट के तौर पर काम कर रहा होता है, बाकी दोनों दे सकते हैं, मसला कोई नहीं है। बावल को हमने पहली हमारी कोशिश होती है कि जल्दी से जल्दी खाली करें परगेटिव दे के। लिक्विड पैराफिन भी दे देते हैं, वो एब्जॉर्प्शन नहीं होने देता। अब फिर वो जो लॉस हुई है ना चीज़ें, वो हमने वापस करानी है पेशेंट को। कैल्शियम लॉस हो गया है, कैल्शियम ग्लूकोनेट देंगे, सोडियम बाइकार्बोनेट देंगे, अल्कली की लॉस हुई है, सलाइन देंगे क्योंकि शॉक के अंदर इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस को ट्रीट करना है इसलिए। लिवर फेलियर को प्रिवेंट करने के लिए आईवी डेक्सट्रोज देंगे और विटामिन बी कॉम्प्लेक्स के और सी भी देंगे। पेरिटोनियल और हीमोडायलिसिस भी कर सकते हैं अगर किडनी फेलियर शुरू हो गया। और इसके अलावा स्किन के जो बर्न्स होते हैं उसे अगेन कॉपर सल्फेट या फिर जो सोडियम बाइकार्बोनेट का सोल्यूशन होता है उसके साथ धोना होता है। पोस्टमार्टम अपीयरेंस देखें तो उसके अंदर ये भी वेरी कर रही होती है कि डेथ अगर तो पहले चौबीस घंटे के अंदर हुई है तो फिर क्या Symptoms आ रहे हैं, लेकिन अगर डेथ आफ्टर the चौबीस घंटे हुई है तो फिर क्या Symptoms आ रहे हैं। शुरू के Symptoms ये होते हैं कि वही फिर आ जाता है फॉर्मर केसेस में क्या होता है कि इरिटेंट पॉइजनिंग वाले Symptoms होते हैं कि एरोजन मौजूद होगा फेरिंक्स, इसोफेगस, स्टमक और इंटेस्टाइन के अंदर और क्लाउडिंग क्लाउडी स्वेलिंग मौजूद होगी लिवर और किडनी के अंदर, ठीक है। स्टमक के कॉन्टेंट्स लिमिनस और डार्क होंगे और बॉडी से स्मेल आ रही होगी गार्लिक की। एक्सटर्नली देखें फिर मतलब after the twenty four hours देखें तो अगेन बॉडी इमेसिएटेड है, गार्लिक की स्मेल मौजूद है, जॉन्डिस और हेमरेजेस हैं, बिल्कुल ना वो जो हमने ऊपर साइन एंड Symptoms पढ़े हैं उसी से बिल्कुल रिलेट कर रही हैं चीज़ें पोस्टमार्टम के अपीयरेंस के अंदर भी, ठीक है। इसके अलावा फैटी डीजनरेशन अंदर हुई होगी जिसे नेक्रोबायोसिस का नाम दिया गया है। म्यूकस मेम्ब्रेन स्टमक और इंटेस्टाइन की वो येलोइश और ग्रेइश वाइट होंगी और सॉफ्टेंड होंगी, ठीक है। वहाँ पर एरोजन के पैची एरियाज देखे जाएंगे। स्टमक और इंटेस्टाइनल कंटेंट भी लिमिनस होंगे और गार्लिक की ओडर आ रही होगी और इसके अलावा उसके जो टॉक्सिक इफेक्ट हैं वो बेतहाशा ऑर्गन्स में देखे जा सकते हैं, ठीक है। फैटी डीजनरेशन हुई होगी हार्ट की और किडनी की। इसके अलावा सब एंडोकार्डियल हेमरेजेस मौजूद होंगे, ब्लड जो होगा वो टारी होगा और वो कोएगुलेशन बिल्कुल शो नहीं कर रहा होगा। विसरा जो होते हैं उनको कॉमन सॉल्ट के अंदर प्रिजर्व करके आपने भेजना होता है। क्रॉनिक पॉइजनिंग में देखें तो ऑस्टियोमाइलाइटिस होता है, टूथ एक होता है, लूजनिंग ऑफ द टूथ हो जाती है और इसमें फॉसी जॉ हो जाता है। यानी क्रॉनिक पॉइजनिंग है कि over the long period of time किसी को पॉइजन मिलता जा रहा है, मिलता जा रहा है, तो उसके साथ ये होगा। और एंड पर फिर सिस्टेमिक मैनिफेस्टेशन जब अपेयर होंगी तो उसमें anorexia, weakness, joint pain, hepatic damage वगैरह हो जाएगा। इसका ट्रीटमेंट यूजुअली ये किसके अंदर होती हैं, जो वर्कर्स होते हैं, जो काम कर रहे होते हैं ऐसी फैक्ट्रीज़ के अंदर। तो इसके अंदर ट्रीटमेंट का क्या होता है कि जब आपने वर्कर्स की ना चेक करते रहना होता है कि उनका कोई टीथ में केरीज वगैरह अपेयर हो रहे हैं तो उसके एक्सट्रैक्ट कर दें या उसको फिल कर दें। इसके अलावा एक्सरे अपर लोअर जॉ का कराते रहना चाहिए कि अगर बोन केरीज मौजूद हैं तो उसके लिए फर्दर जब पता लग गया कि ऐसा कोई मसला हो रहा है तो पेशेंट के एक्सपोजर से बिल्कुल कट ऑफ कर देना चाहिए और सर्जिकल एक्सीजन भी किया जा सकता है जो बोन इसका शिकार हो गया इस पॉइजनिंग का। मेडिको लीगल इंपॉर्टेंस में सबसे पहली बात तो एक्सीडेंटल है। एक्सीडेंटल का ये सीन है कि फायर वर्क्स के अंदर, रैट पेस्ट के अंदर और आर्टिफिसेंस के अंदर ये यूज़ होता होता है, ठीक है। तो वहाँ से एक्सीडेंटल पॉइजनिंग हो सकती है। बिसाइड दैट सुसाइडल पॉइजनिंग जो होती है, लोग क्या करते हैं कि जो मैच का हेड होता है उसको अगर ये माचिस है तो इसे यहाँ से उठा के पानी के अंदर डिप कर लिया या फिर ब्रांडी के अंदर डिप कर लिया और वो फिर ले लिया। बिसाइड्स दैट now days suicidal जो है वो रैट पेस्ट वगैरह की कंजम्पशन हो रही है। होमिसाइडल में जाएँ तो पहली बात तो ये है कि कॉमन इतनी ज़्यादा नहीं है क्योंकि इसकी स्मेल, टेस्ट और ल्यूमिनोसिटी जो है ना वो अच्छी खासी है। दूसरी बात ये आ जाती है कि रैट जो Poisons है ना, अलबत्ता they can help in homicidal cases. क्यों? क्योंकि जब उसे टी या कॉफ़ी के अंदर मिक्स करते हैं तो उसके जो Symptoms अपेयर होते हैं, पहली बात Symptoms डिले होंगे, दूसरी बात सिम्टम्स जो अपेयर होते हैं वो एक्यूट लिवर डिजीज़ जैसे होंगे, तीसरी बात कि वो डेथ जो होगी वो फ्यू डेज़ के बाद होगी, तो डिलेड है आफ्टर फ्यू डेज़ और Symptoms भी लिवर डिजीज़ से मैंने वो कर रहे हैं, रिलेट कर रहे हैं, तो विक्टिम पकड़ा नहीं जाएगा जिसने काम किया होगा। विक्टिम कह रही हूँ मर्डरर जो पकड़ा नहीं जाएगा, विक्टिम तो मर जाएगा ना। आर्सन क्या होता है कि इस तरह के जो घर होते हैं ना उनके ऊपर वेट रैग जो होती है ना, मतलब उसके ऊपर जो रैग डाल दी जाती है, Phosphorus उसके अंदर होता है जिसकी वजह से उसे आग लगा दी जाती है और इंश्योरेंस से इससे फ़ायदा हो जाता है, घर जल गया तो इंश्योरेंस के पैसे मिल जाएंगे, इस तरह का सीन है। उसके बाद जो है कि एलिमेंट्री फॉर्म में हम ये देखते हैं कि बॉडी में पॉइजन ये Phosphorus मौजूद होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि हमारे वैसे भी Phosphorus होता है ना बॉडी में, तो पॉइजन हुआ है तो आपने ये देखना है पॉइजनिंग के केसेस में कि एलिमेंटल फॉर्म में मौजूद होना चाहिए टू कंफर्म कि पॉइजनिंग ही थी, और पुट्रीफाइड बॉडीज़ के अंदर से भी ये डिटेक्ट किया जा सकता है।